नमस्कार मैं हूं मालिनी अवस्ति राग्जिरी का ये इतना सुन्दर संकल्प है इतना सुन्दर प्रयास है कि अपनी नई पीड़ी को भारत की महान हस्तियां बड़ी-बड़ी कलाकारों से उनकी साधना और उनकी तपस्या इसकी बारे में पताने उनका परिजय करें और आज मेरा सुन्दर सौबहागी है कि आज मैं आपको कहानी सुनाने जारी हूं आपने भुरू पद्विभूशन शिमती गिर्जादेवीजी के जिने हम सब बड़े आदर और सम्मान से अप्पाजी कहते थे ठुमरी का नाम लेते ही सबसे पहले जो नाम जहन में आता है वो है पद्विभूशन गिर्जादेवीजी का बनारेस घराने की कंडधार गाई का सेनिया घराने की गाई का जिनोंने ठुमरी को एक नया आयाम दिया उनके नाम को ही सोचिए सिर्फ कल्पना मात्र कीजिए तो संसे चान्दी जैसे चमकते हैं बाल मुह में चमकता पान का बेड़ा वो हीरे की दमकती लौम और उसमें ठेट बनारसी तेवर खुश मिजाज सुभाव और साथ में खनकती हुई बनारसी आवाज और अदाज अपाजी का जन्नू 1929 में हुआ जब वे सिर्फ पांच बरस की थी उस छोटी सी उमर से उन्होंने संगीत की कठिन साधना अपनी प्रथम गुरु सर्जु प्रसाद मिश्राजी के अधीन प्रार्म कर दी साधना जब और घनी हुई तो दूसरे गुरु पंडित श्रीचद मिश्राजी के अधीन उन्होंने संगीत की तपस्या प्रार्म की चोटी सी उमर में उनके कंट की बारी की और उनकी लगन देखकर उनके गुरुओं ने विठान लिया था कि बनारस की सारी विधाएं जोक बहुत जल्दी उनकी धूम मच गए और सबसे पहले जो उस जमाने में आकाश्वानी था प्रयाग में इलाबाद में 1948 में आकाश्वानी प्रयाग से उनको भुलावा आया और पहली कॉंसर्ट जिससे वो तुरंत मशूर हुई उसका भुलावा उनको मिला 1951 में बिहार आर की कॉंसर्ट में अप्पा जी ने ऐसा गाया कि पूरे देश में छोटी से गिर्जा देवीजी की धूम मच अप्पा जी का विवाह संगीत की बहुत बड़े मर्मग्य और काशी की एक अत्यन्त प्रतिष्ठत संभ्रांत व्यापारी में आदर्णी श्री मधुसुदन जैन काम पाना है तो दोनों में संतुलन बनाना हुदा और इसलिए बल्कि मैं आपको बताओं बहुत पुरानी बाद मैं बहुत छोटी से थी मुझे आदज हासी में एक स्कूल था क्राइस दके जहां पर अप्पा जी अपना गायन देने के लिए आई तो वही मंच पे किनारे उनके पती भी साथ बैठे हुए थे कहीं न कहीं ये छवी मेरे अपने मन में अंकित हो गई जो महिलाय संगीत को अपना जीवन मानती हैं वो ये समझती हैं कि परिवार का संतुलन और साधना का संतुलन ये दोनों को साधना होता है और कहीं न कहीं अपने अंतिन समय तक जै देश विदेश में फैल गई और सारे प्रतिष्ठित आयोजनों की पहली पसंद बन गई हमारी गुरू गिर्जा देवीजी कोई भी कारिक्रम कोई भी उत्सव महुत्सव सम्मेलन बिना उनकी ठुमरी के अधूरा ही रहता उन्निस्सो अठातर में कलकत्ता की प्रतिष्ठित ITC Music Research Academy ने उन्हें बतार एक गुरू अपने अन्युक्त किया और वे अपने अंतिन सांस तर वहीं पर एक गुरू के रूप में प्रतिष्ठित रही आपा जी का पूरा जीवन अंगिनत कारिक्रम देते दीता और अनेक अनुभव थे जिनने वो अकसर हम सभी शिश्याओं क साथ बैठ कर साजह करती थी कुछ अनुभव जरूर आज छोटे बच्चों के साथ में साजह करना चाहूंगे एक बार का बाकिया हो बताती थी जब उनका कारिक्रम वह दिल्ली के ताल का टोरा स्टीडियम उस कारिक्रम में तीन कलाकार आमंत्री थी उस्ताद बिसमेला खा आदत थी कि उन्हें जितना समय दिया जाये वह आयल जग की बात मानकर अपना कारिक्रम उसके पहले ही समाप्त कर देती थी यहां तो 20 मिनट मिला था तो हमारी गुरू ने 18 मिनट में अपना कारिक्रम बंद कर दे एक ठुमरी गाई और एक टपा गाया 18 मिनट हो गए तभी ऑडियंस के बीच में से एक लड़का दोड़ता हुआया और उसके हाथ में एक संदेश था बाद में पता चला यह संदेश भीजवाया था वहीं शोता की रोप में उपस्तित ततकाली उपर राष्टुपती डॉक्टर सरुपली राधा कृष्णन जी जो बाद में देश क आप उसे बल और ओज आता हैं उसके बल पर विमाईक पर बोली मैं तो गाओंगी लेकिन ऐसा ना हो कि आप शोता में हैं आप लोग मुख्यतिती उठके चले जाएं डॉक्टर राधा कृष्णा जी ने हसके कहा हम कहीं नहीं जाएंगी हम तो आपको इस सुनने के लिए आ संगीत को सम्मान मिले उनकी कला को सम्मान मिले इसके डरते नहीं थे बेधड़क कहते थे और आज के कलाकारों को और नए बच्चों को ये भी सीखना चाहिए कि जितना समय कहा गया उतने समय में अपनी प्रस्तुति को पूरा करना वे इतनी सक्षम कलाकारति तम भी समय शासन को बाद तक वो उसको मांगती जी एक अनुभर मुझे और भी याद आता है अपपा जी का प्रोग्रेम था बिहार में उस जमाने में रागभर कॉंसर्ट्स हुआ करती थी चुकि अपपा जी उसमें नहीं नहीं थी अपपा जी का करिक्रम सब ने कहा कि अब दो बज अपपा जी इस तरह टालते टालते करीब साड़े चार बजे के करीब उनका समय आया जब तक अपपा जी का गाने का समय हुआ उस समय तक सामने पंडाल में कोई भी वेक्ति नहीं बचा था दो जार वेक्ति वहीं सो रहे थी बाकि कोई नहीं था बहुत दुखी हुई अपपा जी और दुखी होने के संग संग उन्हें सीधे सामने देखा तो एक मादेव की मूर्ती लगी हुथी मूर्ती के और देख करके उन्हें सीधे आखे बंद की और उन्हें सूजा और मनी म जब उन्होंने आखे खोली तो देखा कि पंडाल में लोग भर चुके थे कहां से वो लोग आ रहे थे सोते से जग गए यह अपने आप आवाज को सुन करके चले आये पूरा सभागार भर गया जब कारिकरम समाप्त हुआ तो एक व्यक्ति महाँ पर एक साधू बबा आये और तब तक व्यक्ति महां से जा चुके थे अपपा जी हमसे हमेशा यह क्याती थी कि वो एक चमतकारिक अनुभूती थी शायद वो ऐसा अक्षण था जब आप कह सकते हैं उन्होंने ईश्वर के दर्शन कर ली लेकिन मैं जो इसमें एक प्राक्टिकल बात देखती मों ये कि क प्रिष्ण बासुरी वजाते थे तो गवे हों या गुपिकाएं या वनमयूर अपने आप खिचे हुए आकर्शित होकर चले आते थे गिर्जा देवी जी को 1972 में पदमश्री, 1989 में पद भूशन और 2016 में पद विभूशन से सम्मानित किया गया 24 अक्टूबर 2017 को गिर्जा देवी जी ने अपने जीवन की अंतिन सांस कलकत्ता हुए आज गिर्जा देवी जी नहीं है लेकिन कलाकार कभी मरते हैं वे अपने पीछे छोड़ गई हैं एक बड़े सम्रद विरासत बनारस के पूरब अंग की गाई की जब जब ठुमरी सु सुनी जाए लिए बड़े सम्मान बड़े प्यार और बड़े निष्ठा के साथ नाम लिया जाएगा सुरी ली गिर्जा देवी जी नमस्ते मेरी रिक्वेस्ट है कि आप रागिरी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे इन वीडियो को लाइक कीजिए औ और फेस्बुक और ट्यूटर के जरिये भी आप हमसे जूर सकते हैं थाइंक्यू नमस्कार मैं हूं मालिनी अवस्ति रागिरी का ये इतना सुन्दर संकल्प है इतना सुन्दर प्रयास है कि अपनी नई पीड़ी को भारत की महान हस्तियं बड़ी-बड़ी कलाकारों से उनकी साधना और उनकी तपस्या इसकी बारे उन पताना उनका परिजय करना और आज मेरा सुन्दर सुबहागी है कि आज मैं आपको कहानी सुनाने जारी हूं अपनी गुरु पद्विभूशन शिमती गिर्जा देवीजी के जिनने हम सब बड़े आदर और सम्मान से अप्पा जी कहते थे ठुमरी का नाम लेते ही सबसे पहले जो नाम जहन में आता है वो है पद्विभूशन गिर्जा देवीजी का बनारेस घराने की कंडधार गाई का सेनिया घराने की गाई का जिननों ठुमरी को एक नया आयाम दिया उनके नाम को ही सोचिए सिर्फ कल्पना मात्र कीजिए तो संसे चान्दी जैसे चमकते हैं बाल मुह में चमकता पान का बेड़ा वो हीरे की दमकती लौम और उसमें ठेट बनारसी तेवर खुश मिजाज सुभाव और साथ में खनकती हुई बनारसी आवाज और अंदाज अपाजी का जन्नु उन्ने सो उनत्तिस में हुए जब वे सिर्फ पांच बरस की थी उस छोटी सी उमर से उन्होंने संगीत की कठिन साधना अपनी प्रथम गुरु सर्जु प्रसाद मिश्राजी के अधीन प्रार्म कर दे शाधना जब और घनी हुई तो दूसरे गुरु पंडित श्रीचन्द मिश्राजी के अधीन उन्होंने संगीत की तपस्या प्रार्म की छोटी से उमर में उनके कंट की बारी की और उनकी लगन देखकर उनके गुरुओं ने विठान लिया था कि बनारस की सारी विधाएं जोकि बनारस की गाईकी चोर्मु की गाईकी कही जाती वो सब उनको सिखाई जाएंगा सुयोग ये गुरुओं के हाथ में पड़ी छोटी से गिरजा उनको मशूर होने में समय नहीं लगा बहुत जल्दी उनकी धूम मच गए और सबसे पहले जो उस जमाने में आकाश्वानी था प्रयाग में इलहबाद में 1948 में आकाश्वानी प्रयाग से उनको बुलावा आया और पहली कॉंसर्ट जिससे वो तुरंत मशूर हुई उसका बुलावा उनको मिला 1951 में बिहार आरा आरा की कॉंसर्ट में अप्पा जी ने ऐसा गाया कि पूरे देश में छोटी से गिरजा देवी जी की धूम मच गए अप्पा जी का विवा संगीत के बहुत बड़े मर्मग्य और काशी के एक अत्यन्त प्रतिष्चत संभ्रांत व्यापारी आदर्नी श्री मधुसुदन जैन जी सेखवा विवा के बाद पारिवारिक दायत्वों के बावजोड हमारे गुरु ने संगीत साधना नहीं छोड और यह समझ लिया कि पारिवारिक दायत्वों के बावजोड यदि संगीत में की मुकाम पाना है तो दोनों में संदुलन बनाना होता और इसलिए बलकि मैं आपको बताओं बहुत पुरानी बात मैं बहुत छोटी से थी मुझे आदज हासी में एक स्कूल था क्राइस दके जहां पर अपपा जी अपना गायन देने के लिए आई तो वही मंच पे किनारे उनके पती भी साथ बैठे हो गए थे कही न कही ये छवी मेरे अपने मन में अंकित हो गई जो महिलाय संगीत वो अपना जीवन मानती हैं वो ये समझती हैं कि परिवार का संतुलन और साधना का संतुलन ये दोनों को साधना होता है और कही न कही अपने अंतिन समय तक जैसा मेरे अपने गुरू को देखा वो सारे प्रतिष्ठित आयोजनों की पहली पसंद बन दें हमारी गुरु गिर्जा दे देजी। कोई भी कारिक्रम, कोई भी उत्सव, महुत्सव, सम्मेलन बिना उनकी ठुमरी के अधूरा ही रहता। 1978 में कलकत्ता की प्रतिष्ठित ITC, Music Research Academy ने उन्हें बतोर एक गुरु अपने अन्युक्त किया और वे अपने अंतिन सांस तर वहीं पर एक गुरु के रूप में प्रतिष्ठित रही आपका जी का पूरा जीवन अंगिनत कारिक्रम देते दीता और अनेक अनुभव थे जिनने जब उनका कारिक्रम वह दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम उस कारिक्रम में तीन कलाकार अमंत्रित थी उस्ताद बिसमेला खांसा डिवी पलुसकर जी और हमारी गुरु गिर जा देवी जी समय कम था क्योंकि मुख्याती थी विशिष्टती थी थे 20-20 मिनट का समय तीन कल उने 18 मिनट में अपना कारिक्रम बंद कर दे एक ठुमरी गाई और एक टपा गाया 18 मिनट हो गए तभी ओडियंस के बीच में से एक लड़का दोड़ता हुआया और उसके हाथ में एक संदेश था बार में पता चला यह संदेश भीजवाया था वहीं शोता की रोप में हमारी गुरू जी जो संगीत की साधना के तप से बल्ग और ओज आता है उसके बल्ग पर विमाईक पर बोली मैं तो गाऊंगी लेकिन ऐसा ना हो कि आप शोता में हैं आप लोग मुक्यतिती उठके चले जाएं डॉक्टर राधा कृष्णा जी ने हसके कहा हम कहीं नहीं ज साधना के प्रतिक कितने निश्ठावान हुआ करते थे संगीत को सम्मान मिले उनकी कला को सम्मान मिले इसके डरते नहीं थे बेधऴा कहते थे और आज के कलाकारों को और नई बच्चों को ये भी सीखना चाहिए कि जितना समय कहा गया, उतने समय में अपनी प्रस्तुति को पूरा करना, वे एतनी सक्षम कलाकार्थि तम भी समय करुशासन को बाद तक वो उसको मांगती लिए एक अनुभर मुझे और भी याद आता है, अप्पा जी का प्रोग्रेम था बिहार में उस जमाने में राध भर कॉंसर्ट्स हुआ करती थी, चुकि अप्पा जी उसमें नहीं नहीं थी, अप्पा जी का करिक्रम सब ने कहा कि अब दो बजे फिर सबने का तीन बजे और चार बजे इस तरह टालते टालते करीब साड़े चार बजे के करीब उनका समय आया, जब तक अप्पा जी का गाने का समय हुआ, उस समय तक सामने पंडाल में कोई भी व्यक्ति नहीं बजा था, दोचार व्यक्ति वहीं सो रहे थी, बाकि कोई नहीं था, बहुत दुखी हुई अप्पा जी, और दुखी होने के संग संग, उन्होंने सीधे सामने देखा तो एक मादे वापी को सुनाने तो आई, और उन्होंने सा लगाया, और आख बंद करके उन्होंने जोगिया गाना प्रारंप किया, करीब आधे घंटे बाद जब उन्होंने आखे खोली, तो देखा कि पंडाल में लोग भर चुके थे, कहां से वो लोग आ रहे थे, सोते से जग गए, कि अपने आप आवाज को सुन करके चले आये, पूरा सभागार भर गया, जब कारिकरम समाप्त हुआ, तो एक व्यक्ति महाँ पर एक साधू बाबा आये, और उन्होंने से कहा कि बेटा इतना अच्छा गाया, मेरी और से तुमको शुभाशीश, मेरी गुरु बताती कि आप कह सकते हैं, उन्होंने इश्वर के दर्शन कर लिए, लेकिन मैं जो इसमें एक प्राक्टिकल बात देखती हुआ ये, कि कलाकार के सुर मेदी तप होता है, तो सोया हुआ आदमी भी चला आता है, आज भी आपकी गाय की में दम खंपो, तो शोता खेचा हुआ गिर्जा देवी जी को 1972 में पदमिश्री, 1989 में पद भूशन और 2016 में पद विभूशन से समानित किया गया, 24 अक्टूबर 2017 को गिर्जा देवी जी ने अपनी जीवन की अंतिम सांस कलकत्ता हुआ, आज गिर्जा देवी जी नहीं है, लेकिन कलाकार कभी मरते नहीं, वे गई हैं, एक बड़े सम्रद विरासत बनारस के पूरव अंग की गाई की जब जब ठुमरी सुनी जाएगी, जब जब पूरव अंग की गाई की सुनी जाएगी, बड़े सम्मान, बड़े प्यार और बड़े निष्ठा के साथ नाम लिया जाएगा, सुरी ली गिर्जा दे नमस्ते, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप रागिरी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे इन वीडियो को लाइक कीजिए और फेस्बुक और ट्विटर के जरिये भी आप हमसे जोड़ सकते हैं, थांक्यू